नमस्कार, संजीवनी कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दर्शकों, आज की जीवन शैली की अगर हम बात करते हैं तो तमाम तरह की दिक्कतें हमें देखने को मिलती है। और अगर हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा अगर कोई समस्या हमें स्वास्थ्य के बारे में देखने को मिलती है तो वो है हृदय से संबंधित रोगों के बारे में। तो हृदय रोग का आयुर्वेद में किस तरह से निदान है, क्या उपचार है, क्या कारण है हृदय रोग जो आजकल इतनी ज़्यादा बहुतायत में सुनने को हमें मिल रहे हैं। तो आज हम अपने इस कार्यक्रम में कोशिश करेंगे कि आयुर्वेद के माध्यम से हृदय रोगों के बारे में जानकारी आप तक पहुंचा सकें। और इस विषय में विस्तृत रूप से चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में हैं डॉक्टर अरुण कुमार त्रिपाठी। आप निदेशक आयुर्वेद एवं यूनानी सेवाएं उत्तराखंड से आमंत्रित हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में आपका।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, जैसा कि आज की अगर भागती दौड़ती ज़िंदगी में हम कहें, लाइफस्टाइल में अगर मैं देखती हूँ तो सबसे ज़्यादा अगर हम पीछे दो चार पाँच दशक पीछे चले जाते हैं तो वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा हृदय रोगों के बारे में सुनने को नहीं मिलता था। लेकिन आज ऐसा क्या हो गया है कि जैसे ये सुनने में आता है कि तीसरे में से अगर तीन व्यक्तियों को हृदयघात होता है तो उसमें से एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। क्या कारण है?
आयुर्वेद एक ऐसा चिकित्सा विज्ञान है जो रहन सहन, खान पान, जिसको हम जीवन पद्धति कहते हैं, उस पर बहुत जोर देता है। थोड़ा सा संक्षेप में मैं बताना चाहूँगा कि हमारा जो दिनचर्या है वो सूर्य और चंद्र के साथ चलता है। हमें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर उठने के लिए हमारे शास्त्र निर्देशित करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं सूर्योदय से दो घड़ी पहले और एक घड़ी 24 मिनट की मानी जाती है। इस प्रकार 48 मिनट सूर्योदय से पहले व्यक्ति को अपना बिस्तर छोड़ देना चाहिए। स्नान ध्यान करते हुए दैनिक जो चर्या है उसको पूर्ण करके और अपना ईष्ट के कुछ पूजा पाठ, स्मरण, योगासन इत्यादि को मतलब नित्य प्रति करना चाहिए। उसके बाद अपना जो रूटीन है उसको भी सही तरीके से करना चाहिए। एक्सरसाइज अब जो नियमित करना चाहिए, खान पान बड़ा कंट्रोल होना चाहिए, सोच विचार, आचार, लोगों से मिलना, किस प्रकार से बात करना, ये सब हमारे दैनिक चर्या के हिस्से हैं और जिसको हम हमारे शास्त्रों में, आयुर्वेद में जीवन पद्धति के बारे में बताया गया है। इसको जीवन पद्धति कहते हैं।
बिल्कुल, अगर जी जी, अगर ये कहें कि मनुष्य के पूरी तरीके से आचरण पर निर्भर करता है ये।
बिल्कुल, हमारे यहाँ ऋतुचर्या कि ऋतुओं के अनुसार किस प्रकार से अपने रहन सहन में बदलाव करना चाहिए, डेली बेसिस पर दिनचर्या, कि पूरे दिन मतलब वो किस ऋतु का कौन सा दिन है, अगर गर्मी का दिन है या सर्दी का दिन है या शरद ऋतु का दिन है या शिशिर ऋतु का दिन है या वर्षा ऋतु का दिन है, तो उसमें किस प्रकार से हमें अपनी दिनचर्या करनी चाहिए, इसका बड़ा विस्तार से वर्णन है।
बिल्कुल।
तो आयुर्वेद एक ऐसा शास्त्र है, ऐसा चिकित्सा विज्ञान है जो मुख्य रूप से सभी रोगों में और प्रधानतया हृदय जैसे रोग में दिनचर्या, ऋतुचर्या, आचार विचार, व्यवहार, इस सब के बारे में बहुत ही विस्तार से वर्णन करता है। और आप देखेंगे कि इन्हीं सब में कहीं ना कहीं आज के समय में गड़बड़ियाँ हो रही हैं, लोग इसका समय से पालन नहीं कर रहे हैं और उसी का कारण है कि ये हृदय जैसे रोग बहुतायत में अब देखने को मिल रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। अगर आयुर्वेद की दृष्टि से मैं देखूं तो हृदय को किस रूप में देखते हैं?
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि हमारे शरीर का एक ऐसा अंग है जो पूर्णतया अनुशासित है और वो कहीं ना कहीं हमें ये बताता है कि जिस प्रकार मैं अनुशासित हूँ, हमें ठीक रखने के लिए आप भी अनुशासित रहिए। आप देखिए कि पॉइंट एट सेकेंड में एक कार्डियक साइकिल हृदय कंप्लीट करता है और वो पूरे जीवन पर्यंत इसको निभाता है।
जी।
नियमित रूप से वो पॉइंट एट सेकेंड में अपनी कार्डियक साइकिल पूरी करता है और उसको रेस्ट करने के लिए समय मिलता है। आप सभी जो विज्ञान के विद्यार्थी हैं जानते हैं कि सिस्टोल और डायस्टोल हार्ट के कार्डियक साइकिल में दो महत्वपूर्ण क्रियाएं हैं। सिस्टोल में हार्ट जो है संकोच करता है और पूरे बॉडी को ब्लड पंप आउट करता है, और डायस्टोल में वो पूरी बॉडी से ब्लड रिसीव करता है, लेकिन उसी समय वो थोड़ा रेस्ट भी करता है। तो अगर इसमें कहीं भी व्यतिक्रम हो जाता है इसके पूरे साइकिल में, तो किसी न किसी प्रकार का कोई न कोई हृदय गति संबंधी रोग उत्पन्न हो जाता है। और अगर जो ब्लड सर्कुलेट हो रहा है, कहीं उसके संगठन में, कंपोजिशन में कोई गड़बड़ी हो रही है, जिसको हम लिपिड प्रोफाइल कहते हैं, अगर उसमें कोई गड़बड़ी हो रही है तो ये जो चर्बी है, लिपिड हमारे ब्लड में जो रहती है, वो ब्लड वेसल्स में और ख़ास तौर से जो हार्ट की नाड़ियाँ हैं उनमें जब जमा होने लगता है, तब उसको हम इस्चेमिक हार्ट डिजीज या कोरोनरी आर्टरी डिजीज या उसको हम हृदय रोग कहते हैं और इन्हीं से हृदयाघात उत्पन्न होता है।
जी। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, आयुर्वेद में ये माना जाता है कि किसी भी बीमारी से पहले कारणों पर आ जाना चाहिए हमें। हम कारण पर अगर बात कर लें तो शायद वो बीमारी तक हम पहुंचे भी ना।
बिल्कुल, आयुर्वेद स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम की बात करता है। स्वस्थ व्यक्ति को कैसे और स्वस्थ रखा जाए और उसके बाद अगर उसको बीमारी हो ही गई है तब फिर उसकी चिकित्सा कैसे की जाए।
तो प्राइमरली ये प्रिवेंटिव और प्रोमोटिव मेडिकल साइंस है और उसमें हर एक व्याधि के बारे में, और ख़ास तौर से मैं अगर हृदय रोग की बात कर रहा हूँ तो अनेक ऐसे उपाय बताए गए हैं जिससे इसका प्राइमरी और सेकेंडरी मतलब प्राथमिक और द्वितीयक लेवल पर इसका प्रतिबंधन किया जा सकता है, प्रिवेंशन किया जा सकता है।
जी। बिल्कुल।
और जो आज की बहुत ही गंभीर आवश्यकता है, हम इससे दूर हो गए हैं, प्रतिबंधन नहीं हो रहा। रोग उत्पन्न होने के बाद चिकित्सा तो बहुत सारी उपलब्ध है, लेकिन उसको पहले कैसे बचाव किया जाए इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
और इसके बारे में आयुर्वेद में बड़े विस्तार से वर्णन है, इस पर चर्चा करनी चाहिए।
बिल्कुल। कारणों को अगर मैं जानना चाहूँ, जैसे कि हम लाइफ़स्टाइल की बात बार-बार करते हैं कि लाइफ़स्टाइल की वजह से जो है हृदय रोगियों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। मतलब किस तरह का लाइफ़स्टाइल हो? जैसे अभी आपने कहा सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए हमें, ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना चाहिए और उसके बाद हमारी दिनचर्या ऐसी होनी चाहिए, हमारा खान-पान, क्योंकि आयुर्वेद अपने आप में पूरी तरह से खान-पान और दिनचर्या, ये तमाम तरह की बातें जो है जुड़ जाती हैं। कारणों पे अगर मैं जाना चाहूँ तो कारण बताएं आप।
देखिए, बहुत बहुत इम्पोर्टेंट बात आप कर रहे हैं। कारणों पर अगर हम विस्तार से नज़र दौड़ाएं तो कारणों को दो ग्रुप में बांटा गया है।
हम्म।
एक ऐसे कारण हैं जिसको फिक्स कॉजेटिव फैक्टर्स कहते हैं कि अगर कोई परिवार में किसी को हार्ट डिजीज हो गया है मदर फादर में, तो उसके बच्चे में होने की संभावना थोड़ा ज़्यादा है, या पुरुषों में हृदय रोग ज़्यादा होता है, या कुछ ऐसी पॉपुलेशन जिसको एशियन पॉपुलेशन कहते हैं, एशिया में रहने वाले जो लोग हैं ना, उनमें ये माना जाता है कि थोड़ा सा हृदय रोग की संभावना ज़्यादा रहती है, वो जेनेटिकली थोड़ा सा इसके प्रति जो है अधिक प्रोन रहते हैं।
जी। अच्छा।
लेकिन इसके अलावा जो दूसरा ग्रुप है जिसको हम मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर कहते हैं, जिसमें कि मोटापा है, कोई अल्कोहल का अधिक सेवन कर रहा है, ख़ासतौर से स्मोकिंग का अधिक प्रयोग है, तनाव भरी ज़िंदगी है, सुस्त जीवन पद्धति जिसको सेडेंटरी लाइफ स्टाइल कहा जाता है, डायबिटीज़ है, बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है हृदय रोग को पैदा करने के लिए।
जी। अच्छा।
एक ऐसी कंडीशन जिसमें कि diabetes, blood pressure, lipid profile का ज़्यादा होना और साथ में हृदय रोग का उत्पन्न होना, जिसको मेटाबॉलिक सिंड्रोम का नाम दिया गया है, कि एक लक्षणों का ऐसा समूह शरीर में पैदा हो जाता है, तो उसमें डायबिटीज़ इसके लिए मुख्य एक कारक फैक्टर है। डायबिटीज़ किसी को हो गया तो उसको हृदय रोग होने की संभावना और अधिक हो जाती है।
बिल्कुल।
कोई स्मोकिंग कर रहा है उसको हृदय रोग होने की संभावना चार से छः गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। इसी तरह कोई मोटापा किसी को बहुत ज़्यादा है, वज़न सामान्य से बहुत ज़्यादा है, उसको भी हृदय रोग की संभावना ज़्यादा है।
जी।
किसी के खून में चर्बी की जो मात्रा है, जिसको लिपिड प्रोफाइल हम कह रहे हैं, वो बहुत अनियंत्रित है। ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है।
जी।
कोलेस्ट्रॉल में भी अब तो आम आदमी भी इसमें जानने लगा है कि दो कैटेगरी है, बैड कोलेस्ट्रॉल और गुड कोलेस्ट्रॉल।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं सीधा संपर्क है अगर हम कहें कोलेस्ट्रॉल का हृदय हृदय जी जी।
बिल्कुल सीधा संपर्क है। गुड कोलेस्ट्रॉल भी हम कहते हैं, कोलेस्ट्रॉल हमेशा बुरा ही नहीं होता, अच्छा भी होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो जिसको एचडीएल कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, वो गुड कोलेस्ट्रॉल है।
हम्म
उसका शरीर में ज़्यादा होना रोग प्रतिबंधक प्रभाव पैदा करता है।
जी।
अगर एचडीएल हमारा बढ़ा हुआ है तो हमें वो हार्ट अटैक से बचाता है। लेकिन अगर उसका लेवल कम है और दूसरे जो कोलेस्ट्रॉल हैं, चाहे ट्राइग्लिसराइड है या टोटल कोलेस्ट्रॉल है या एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है, ये बढ़े रहते हैं और एचडीएल कम रहता है तो रोग, हृदय रोग होने की संभावना ज़्यादा होती है।
जी, एलडीएल जी। जी। अच्छा, आज के समय पर अब जैसे हम देख रहे हैं, बात करते हैं तो बच्चों में भी हृदय रोग जो है बहुत ज़्यादा हमें सुनने को मिल रहा है और हमारे भारतवर्ष में बड़ी हैरान करने वाली बात है कि भारतवर्ष में एक 12 वर्षीय बच्चे का मतलब हार्ट अटैक की वजह से उसकी मृत्यु हुई। तो ये बड़ी दुविधा वाली बात है। और क्यों जब आयुर्वेद हमारे देश की प्राचीनतम पद्धति है, क्यों आयुर्वेद अभी भी पीछे है?
निश्चित रूप से जी।
हम ये कहें कि क्यों आगे नहीं आ रहा है? बहुत ज़्यादा जो अगर हम कहें प्रचार प्रसार की कमी है या क्या बात ऐसी है कि कोलेस्ट्रॉल की भी अगर दिक्कत है तो हम सीधे पहले आ, बहुत सारी दवाओं पे चले जाते हैं। जब उन दवाओं को हम सेवन कर लेते हैं बहुत दिनों तक, फिर हमारी कहीं और दिक्कत शुरू हो जाती है तो फिर हम आयुर्वेद पर आते हैं। सीधे आयुर्वेद पे क्यों नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, ये आपने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न किया है और इसमें मेरा विचार ये है कि आयुर्वेद वैसे तो अब बहुत इसको आगे आ रहा है और इसको ग्लोबल रीच भी इसकी बढ़ रही है, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि लोगों में अभी भी जानकारी का बहुत अभाव है और ख़ास तौर से जो हमारे दूर दराज के क्षेत्र हैं वहाँ पर जानकारी का इतना अभाव है कि आयुर्वेद के माध्यम से भी इन बीमारियों का बहुत सफलता में इलाज किया जा सकता है।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और यहाँ तक कि सर्जरी की आवश्यकता ना पड़े, जिनको सर्जरी की आवश्यकता है ऐसे रोगियों को भी आयुर्वेद के औषधि के माध्यम से सर्जरी से बचाया जा सकता है, जिसको रिवर्सल ऑफ हार्ट डिजीज़ कहा जाता है कि आज के समय में इसका रिवर्सल संभव है।
हम्म हम्म।
ये जन सामान्य के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मैं देना चाहता हूँ कि लोग ये ना समझें कि एक बार किसी को डायबिटीज़ या हार्ट रोग हो गया तो वो आजीवन हो गया, उनको आजीवन दवा ही खानी है।
जी। जी।
इसका रिवर्सल संभव है अपने जीवन पद्धति में सुधार लाके और आयुर्वेदिक औषधियों के सेवन के माध्यम से इसमें रिवर्सल संभव है और साइंटिफिकली ये काफ़ी बड़े स्तर पर प्रूव हुआ है।
जी।
तो अब इस पर बहुत प्रचार प्रसार की आवश्यकता है कि आयुर्वेद के माध्यम से हृदय जैसे रोगों की का रिवर्सल संभव है, डायबिटीज़ का रिवर्सल संभव है, या ऐसी अन्य जो गंभीर बीमारियां हैं उनमें भी आयुर्वेद प्रभावी है।
जी।
इसका प्रचार प्रसार बहुत आवश्यक है।
अच्छा, आयुर्वेद के माध्यम से हृदय रोगों में किस तरह से उपचार है, क्या डायग्नोज है, उससे भी पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि अगर अ, किसी को ये कैसे पता चले कि हृदय रोग की शुरुआत हो चुकी है?
सबसे अगर जिसको लेमैन की भाषा में अगर कहा जाए तो किसी भी व्यक्ति को अगर 10 सीढ़ियाँ चढ़ने पे या 50 कदम चलने पे अगर थोड़ा सा उसको सांस फूलना महसूस हो रहा है, तो अगर उसको खून की कमी नहीं है, एनीमिया जिसको कहते हैं, अगर उसको एनीमिया नहीं है, क्योंकि एनीमिया में भी ये लक्षण होता है, लेकिन अगर उसको एनीमिया नहीं है और फिर भी उसको सांस फूलना या सांस चढ़ने की दिक्कत हो रही है, तो वो सबसे पहला ऐसा लक्षण है कि उसको ये मानना चाहिए कि हमें अपने को हार्ट के लिए चेकअप कराना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। अच्छा।
इसके अलावा जैसा कि आपने प्रश्न किया क्यों ज़्यादा हो रहा है, तो अभी हम बार-बार चर्चा कर रहे हैं कि हमारा खान-पान और यंग एज में जो आपने चर्चा किया यंग एज में बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उसके पीछे सेडेंट्री लाइफ स्टाइल माने सुस्त जीवन पद्धति जिसको कहा जा सकता है, और दूसरा तनाव।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, आराम आराम परस्त हो गए हम लोग। अच्छा।
ये दो ऐसे फैक्टर हैं कि जो यंगर एज ग्रुप में हार्ट डिजीज को पैदा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तनाव भी देखें आज मतलब बच्चों की ज़िंदगी में भी बहुत तनाव हो रहा है।
जी।
यंगस्टर तो सबसे ज़्यादा तनावग्रस्त है, टीनेजर जो है बहुत ज़्यादा तनावग्रस्त है, उसके सामने कैरियर की समस्याएं हो सकती हैं, अनएम्प्लॉयमेंट की समस्याएं हो सकती हैं, दूसरी समस्याएं हो सकती हैं, या गलत संगत में भी बहुत सारे देखें आजकल स्मोकिंग बड़ी यंगस्टर्स में स्मोकिंग इतना ज़्यादा हो गया है, ड्रग्स का यूज है, अल्कोहल है, ये सब चीज़ें हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। फैशन बन गया एक तरीके से।
तो ये ऐसी माने जो गलत जीवन पद्धति वो लोग अपना रहे हैं उसमें सुधार की आवश्यकता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि अभी आपने कहा ना कि थोड़ा-सा चलने पर भी अगर सांस फूलती है और सीने में भी अगर दर्द है, भारीपन है, इस तरह के अगर सिम्टम्स लेकर कोई आपके पास आता है तो उसकी मतलब परीक्षण किस तरह से करते हैं कि कैसे डिसाइड किया जाता है कि हाँ, इनको हार्ट की दिक्कत है?
देखिए, जो चिकित्सक है या वैद्य है, सबसे पहला काम तो उसका रोगी के साथ बातचीत करना, जिसको पूरी कंप्लीट क्लिनिकल हिस्ट्री लेना और फिर उसको फिजिकली एग्जामिन करना, ठीक है, ये सभी विधा में बताया जाता है।
जी।
आयुर्वेद के चिकित्सक को भी ये बताया जाता है।
जी।
तो उससे लाक्षणिक रूप से, जैसा कि आपने जिक्र किया उसको छाती में दर्द है कि नहीं है, बिना छाती में दर्द हुए भी हृदय रोग हो सकता है, लेकिन जो हमने कहा कि उसको श्वास में अगर दिक्कत है वो सबसे पहला लक्षण है, तो पहला इंडिकेशन है कि उसको हृदय रोग की तरफ जांच करना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म।
अगर उसको छाती में दर्द हो रहा है तब तो वो करीब करीब बहुत पक्का डायग्नोस्टिक हो जाता है कि उसको हृदय रोग की कोई ना कोई कंडीशन पैदा हो रही है।
जी।
लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जिनके माध्यम से उसको डायग्नोज किया जाता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन इसके साथ साथ जो लेबोरेटरी डायग्नोसिस जिसको आजकल कहते हैं, आयुर्वेदिक चिकित्सक भी सभी तरह की लेबोरेटरी डायग्नोसिस का प्रयोग कर ही रहे हैं।
जी।
तो सबसे पहले ब्लड के इन्वेस्टिगेशन, जिसमें लिपिड प्रोफाइल बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि वो क्या ऐसा कारण उसको बना हुआ है लिपिड के माध्यम से।
जी।
दूसरा फिर आजकल जो एडवांस टेस्टिंग हो गई है कि एंजियोग्राफी हो रही है।
अच्छा, ये सारे टेस्ट आप लोग भी करवाते हैं आयुर्वेद में भी, अगर कोई पेशेंट ऐसा चला जाता है?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कोई भी चिकित्सक है तो लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेशन कोई भी करवा सकता है, ठीक है।
बिल्कुल, वो किसी एक विधा के लिए नहीं है, वो सभी के लिए।
और ये एडवांस इन्वेस्टिगेशन है एंजियोग्राफी, इसके माध्यम से हमें पता लग जाता है कि किस लेवल तक का ब्लॉकेज हमारी नाड़ियों में है, कोरोनरी आर्टरी।
जी। हम्म, हम्म। अच्छा, नाड़ी से मुझे याद आया कि नाड़ी के माध्यम से भी जांच की जा सकती है।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा ये विषय रखा है और ये एक जन सामान्य में ये धारणा भी है कि आयुर्वेद के चिकित्सक नाड़ी परीक्षण के माध्यम से भी डायग्नोसिस करते हैं, और ये बिल्कुल सही है कि आयुर्वेद चिकित्सक को नाड़ी परीक्षण में प्रवीण होना चाहिए।
जी। बिल्कुल, इसके बारे में बताएं आप। जी।
और नाड़ी परीक्षण के बहुत सारे माने एग्जाम्पल्स, बहुत सारी विधियाँ और किस किस जगह पर शरीर में नाड़ी परीक्षण किया जा सकता है, नाड़ी जो नाड़ी परीक्षण का विधि क्या है, उसका समय क्या होना चाहिए, तो ऐसे बहुत विस्तार से आयुर्वेद में नाड़ी परीक्षण के बारे में वर्णन है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और ये बहुत इम्पॉर्टेंट एक डायग्नोस्टिक टूल है हृदय रोग के लिए भी, अन्य बीमारियों में भी, लेकिन ख़ास तौर से हृदय रोग के लिए।
अगर हृदय रोग के बारे में मैं पूछती हूँ तो जैसे नाड़ी परीक्षण से ये पता चल सकता है कि ब्लॉकेज है, कहाँ ब्लॉकेज है, कितनी ब्लॉकेज है, ये पता चल सकता है, या इसके लिए हमें और अन्य जांच करवानी होती है?
नहीं, नाड़ी परीक्षण से भी हृदय की गति या उससे गति संबंधी कोई उसको रोग हो रहा है या ब्लॉकेज हो रहा है, ब्लॉकेज का क्या कोई एडवांस स्टेज है, अगर कोई अनुभवी व्यक्ति नाड़ी परीक्षण का है तो ये बता सकता है। और ख़ास तौर से इतनी लीड तो ज़रूर मिल जाती है कि इसको फिर आगे एंजियोग्राफी की तरफ जाना चाहिए।
जी। अच्छा, नाड़ी नाड़ी परीक्षण से इतना पता चल जाता है।
नाड़ी परीक्षण के माध्यम से बिल्कुल प्रॉपर लीड मिलती है।
अच्छा, मैं अगर उपचार पर आ जाती हूँ, अगर हृदय के रोगों के बारे में हम बात करते हैं तो जैसे कि एंजाइना का पेन है या फिर ब्लॉकेज है या अन्य कोई दिक्कत है जो हार्ट से रिलेटेड है, तो उसमें अगर उपचार की हम बात करते हैं तो किस तरह के उपचार उपलब्ध हैं आयुर्वेद में?
आयुर्वेद में उपचार की बात में सारा पूरा एक प्रबंधन विधि जिसको कह सकते हैं कि मैनेजमेंट का पूरा प्रोटोकॉल होना चाहिए।
जी।
और मैनेजमेंट में जब हम रिवर्सल की बात कर रहे हैं तो जिन जिन कॉजेटिव फैक्टर्स की वजह से ये हृदय रोग की उत्पन्न हुआ है, क्योंकि हर व्यक्ति में कॉजेटिव फैक्टर अलग-अलग हो सकते हैं।
अच्छा।
जैसे किसी में स्मोकिंग है, किसी में नहीं है, किसी में डायबिटीज़ है, किसी में नहीं है, किसी में मोटापा है, किसी में नहीं है। तो हर व्यक्ति में कॉजेटिव फैक्टर्स की तरफ ध्यान देना चाहिए, उनको फाइंड आउट करना चाहिए कि क्या-क्या कॉजेटिव फैक्टर इसमें इम्पोर्टेंट हैं।
जी।
और फिर सारा सारा जो ध्यान है प्रबंधन का उन्हीं कॉजेटिव फैक्टर्स को मॉडिफाई करने की तरफ होना चाहिए। अगर किसी रोगी का वजन ज़्यादा है या उसका आहार इस तरह का है, फैटी डाइट या वो सेडेंट्री लाइफ स्टाइल कर रहा है, तो उसको एक्सरसाइज, योगा की तरफ ध्यान देना चाहिए, प्राणायाम की तरफ ध्यान देना चाहिए, अपनी दिनचर्या नियमित करना चाहिए।
अच्छा। हम्म हम्म।
खान पान में जो आजकल जिसको ये तो करंट मिलेट ईयर चल रहा है, मिलेट या ऐसे जो भी हमारे पहाड़ी अन्न हैं, ये बहुत ही इसमें उपयोगी हैं बचाव के अन्न में।
बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म हम्म
इसके अलावा हमें अपना जो योगासन है या नियमित खान पान के साथ साथ तनाव से दूर रहने के उपाय अपनाने चाहिए।
जी।
रिलैक्सेशन की विधियां जो बहुत सारी मेडिकल साइंस में बताई गई हैं, उसमें से योग और मेडिटेशन तो बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत सशक्त माध्यम है तनाव से मुक्त रहने के, तो उनका उपयोग करना चाहिए।
जी। हम्म हम्म।
इसके अलावा अगर किसी को खून में चर्बी चर्बी ज़्यादा हो रही है तो फिर उसके लिए औषधियाँ दी जा सकती हैं।
जी जी जी।
औषधियों के माध्यम से भी चर्बी को नॉर्मल किया जा सकता है।
जैसे डॉक्टर साहब आप चर्बी की बात कर रहे हैं कि अगर प्राचीन काल की मैं बात करती हूँ तो वहाँ पर आ, हमारे खाने की थाली में बहुत अच्छे से दूध, दही, दही, घी की मात्रा होती थी और आज की अगर हम बात करते हैं तो थाली से घी दूध गायब है। बावजूद इसके कोलेस्ट्रॉल के जो पेशेंट है बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो ये क्या वजह है?
देखिए, इसके इसके कई कारण हैं। देखिए, मोटापा केवल अकेले खाने से ही नहीं होता, ठीक है, उसका जो हार्मोनल भी हो सकता है, ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, सोच भी है, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन जो आपने ख़ास तौर से इंगित किया है, मैं इस पर बताना चाहूँगा कि अगर उसको घी, दूध, और जब आयुर्वेद का अगर फिजिशियन जब भी बात करता है तो गाय के दूध की बात करता है, घी का अगर कोई चर्चा करता है तो वो गाय के घी की चर्चा करता है।
बिल्कुल।
और इस इन दोनों विषयों पर मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर वो शुद्ध गाय का घी बना हुआ है, शुद्ध गाय का दूध हमें उपलब्ध है, ये अलग बात है कि आज के समय में उस पर खुद एक बड़ा चैलेंज है, लेकिन शुद्ध गाय का दूध या शुद्ध गाय का घी सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता, वो सेवन किया जा सकता है, बजाय इसके कि दूसरे जो फैट हैं जो हम जो बाजार से बाजार से लाके रिफाइंड और इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे बचने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म। जी। जितने भी रिफाइंड रिफाइंड चीज़ें हैं। जी जी। जी जी।
कहीं ना कहीं सरसों का तेल हमें शुद्ध घर का जो हमारा पुराना है उसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है, तिल का तेल है शुद्ध घर का, उसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। तो ये जो तेल हैं, जो सरसों का तेल, तिल का तेल, इनसे कोलेस्ट्रॉल या लिपिड की समस्या इतनी ज़्यादा नहीं होती जितनी कि रिफाइंड और ये जो इतने हाइड्रोजनेटेड फैट हैं, तो इनसे दिक्कत होती है।
जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक प्रश्न ये जानना चाह रही थी मैं कि जैसे चर्बी की बात हम करते हैं कि ब्लड में एक्सेस में जब चर्बी हो जाती है तो वो कोलेस्ट्रॉल जो है अपने आप में बैड कोलेस्ट्रॉल जब बढ़ता है तो दिक्कत हो जाती है। क्या कैल्शियम की वजह से भी दिक्कत हो सकती है हार्ट में?
बिल्कुल, हार्ट का जो कंडक्शन है वो वो मसल्स का कंट्रैक्शन होता है और मसल्स के कंट्रैक्शन के लिए कैल्शियम का एक निश्चित मात्रा में और सोडियम पोटेशियम का एक निश्चित मात्रा में होना बहुत ही आवश्यक है। तो ये बहुत ही अच्छा आपने प्रश्न किया है कि जब हम इलेक्ट्रोलाइट का जब भी हम टेस्ट करते हैं, उसमें नॉर्मली जब हम सोडियम पोटेशियम वगैरह का टेस्ट करते हैं, हार्ट के लिए पोटेशियम बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप जानते हैं, लेकिन कैल्शियम भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अगर कैल्शियम लेवल हमारा कम हो जाता है तो हार्ट की मसल्स को जो ताकत है, जो कंट्रेक्टाइल स्ट्रेंथ है, वो कैल्शियम से मिलता है, तो उसमें भी दिक्कत आ जाती है।
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। क्योंकि जब भी हम बात करते हैं हम फैट की बात तो कर लेते हैं, लेकिन कैल्शियम की बात हम नहीं करते बिल्कुल भी, हार्ट डिजीज़ की बात अगर हम करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा डॉक्टर साहब, किस तरह के और किस तरह के उपचार हो सकते हैं अगर कोई पेशेंट है हार्ट डिजीज़ से ग्रसित है, आर्टरीज उसकी ब्लॉक है अगर हम कहें, तो वो आते हैं तो किस तरह के ट्रीटमेंट होते हैं?
देखिए, अभी आपने कैल्शियम की बात की तो मैं थोड़ा नमक की भी बात करूंगा।
जी।
आयुर्वेद का फिजिशियन जो हम सेंधा नमक, जिसको हम सेंधव नमक बोलते हैं, उसका प्रयोग करने के लिए बताता है हमेशा, क्योंकि उसमें पोटेशियम की मात्रा थोड़ा अधिक होती है और सोडियम की मात्रा कम होती है, तो जो हृदय रोगी के लिए बहुत अनुकूल होता है।
हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
क्योंकि हमेशा जब भी किसी को ब्लड प्रेशर होता है तो उसको सोडियम का इस्तेमाल, सोडियम वाला जो नमक है उसका इस्तेमाल कम करने की सलाह दी जाती है, तो उसकी जगह वो सेंधा नमक का प्रयोग वो करे तो उसको ज़्यादा लाभ होगा।
जी। जी।
दूसरी चीज़, जब आपने कहा कि अगर ब्लॉकेज हो गया है तो उसको किस प्रकार से उसका चिकित्सा किया जा सकता है, तो ब्लॉकेज औषधियों के माध्यम से और आयुर्वेद में आप जानते हैं कि पंचकर्म चिकित्सा एक बड़ी सशक्त चिकित्सा है,
बिल्कुल, पंचकर्म चिकित्सा जो है अपने आप में बहुत बड़ा विषय है, लेकिन मैं चाहूंगी कि संक्षिप्त में आप ज़रूर बताएं हमें कि
बड़ा बड़ा विषय है। नहीं, पंचकर्म चिकित्सा में हृदय रोगों में खास तौर से विरेचन एक ऐसा माध्यम है पंचकर्म का, विरेचन चिकित्सा, और जो ओपीडी लेवल पर भी की जा सकती है, बड़ा आसान प्रोसीजर है।
जी। हम्म, हम्म, जी।
तो इसके माध्यम से हम लिपिड प्रोफाइल्स को बहुत इजीली कंट्रोल कर लेते हैं और इसका हम एक रेगुलर इंटरवल पर अगर हम प्रयोग करते रहते हैं, साथ साथ आयुर्वेदिक औषधि का प्रयोग करते रहते हैं, तो ब्लॉकेज हमारा रिवर्स होता है, ब्लॉकेज धीरे धीरे कम होने लगता है।
जी। हम्म,
और जब ब्लॉकेज कम होने लगता है तो फिर उन नाड़ियों के थ्रू ब्लड की सप्लाई बढ़ जाती है, ऑक्सीजन सप्लाई बढ़ जाती है और रोगी बिल्कुल सिम्टमलेस और बड़ा कंफर्टेबल हो जाता है।
हम्म,
तो ये एक लॉन्ग प्रोसेस ज़रूर है, लेकिन मैं इस पर बार बार इसको दोहराना चाहूँगा कि रिवर्सल पॉसिबल है और लोगों को उस रिवर्सल प्रोग्राम के लिए पूरा complete life style modification, dietary modification, अपना जो एक्सरसाइज और उसको प्रॉपरली फॉलो करना, तनाव से मुक्त रहना, ये सब एक ऐसे सशक्त माध्यम है कि जिनसे पूरी तरह बचाव और इलाज दोनों संभव है।
बिल्कुल, और ये भी कहा जाता है ना कि अगर आप जैसे योगा हम करते हैं, एक्सरसाइज करने की बात होती है, तो एक लाफ्टर थेरेपी भी बहुत ज़रूरी हो जाती है हमें। हम मुस्कुराते हैं, हम ज़ोर से हंसते हैं तो हमारा हृदय भी हंसता है और कहीं न कहीं उसकी भी जो है एक्सरसाइज हो जाती है। अच्छा डॉक्टर साहब, आयुर्वेद में पथ्य अपथ्य हम जितनी भी बात करते हैं, त्रिदोष की अगर बात करते हैं तो उसके बारे में भी थोड़ा सा बताएं।
जी जी। देखिए, आयुर्वेद का तो मूल सिद्धांत ही त्रिदोष के ऊपर आधारित है। वात पित्त कफ पर हम पूरा शरीर की जो क्रियाएं हैं उसी के आधार पर हम उसको समझते हैं।
जी।
जो हृदय के रोग हैं उनमें वात का अधिक क्रियाशीलता होती है, चाहे हृदय को बार बार उसको गति देने में या उसके माध्यम से जो हार्ट की मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में या ब्लड को पूरे बॉडी में पंप आउट करने में, ये सारी अधिकांश जो क्रियाएं हैं वात प्रधान है, वात के माध्यम से होती हैं।
जी। जी।
और वात का जो सेवन है अगर हम अधिक करेंगे या उसका मतलब ऐसे आहार विहार का प्रयोग करेंगे जिससे वात बढ़ेगा। उदाहरण के लिए मैं एक हरड़ का एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
जी।
हरड़ हमारे समाज में तो हर व्यक्ति जानता है, हरित की उसका संस्कृत नाम है, लेकिन हरड़ आम एक लेमैन लैंग्वेज है जो बहुत सारे लोग पेट साफ करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं।
जी, जी, जी।
बड़ा वो लैक्सेटिव इफेक्ट है उसका गर्म पानी के साथ। तो चूँकि पेट से जुड़ा हुआ हृदय रोग भी है, तो अगर कोई व्यक्ति हरड़ को पूरे साल और अलग-अलग मतलब उसके साथ में अनुपान, आयुर्वेद में अनुपान का मतलब ये होता है कि आयुर्वेद के औषधि किस चीज़ के साथ लेना है।
जी।
तो कभी आयुर्वेद में औषधि शहद के साथ लेना होता है, कभी दूध के साथ लेना होता है, कभी जो नमक के साथ लेना होता है, कभी शर्करा के साथ लेना होता है, कभी गुड़ के साथ लेना होता है।
तो ये प्रिस्क्राइब करते हैं।
तो ये चीज़ें प्रिस्क्राइब्ड हैं। तो जो छह ऋतुएं हैं वो छह ऋतु में हरड़ का अनुपान बदल बदल के, अनुपान बदल बदल के, लेकिन अगर उसको पूरे साल हम इस्तेमाल करें तो ये अकेला ही काफ़ी है।
जी।
इसको ऋतु हरित की नाम दिया गया है।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक प्रश्न ये आ रहा है मेरे जहन में, जैसे कि कई बार होता है ना कि सोशल मीडिया का आजकल बहुत ज़्यादा प्रभाव है लोगों में, और वहाँ बहुत सारे आयुर्वेद के स्कूल अपने आप खुले हुए हैं, लोगों ने छोटी-छोटी रील्स बना के डाल दी हैं, आप ये पीजिए तो हृदय रोग में ब्लॉकेज ख़त्म है। तो ये क्या अपनी मर्ज़ी से खाए जा सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है?
नहीं, देखिए वैसे तो आयुर्वेदिक मेडिसिन में बाई एंड लार्ज बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन मैं इसमें ये कहूँगा, देखिए कोई व्यक्ति अगर क्वालिफाइड नहीं है किसी बात को कहने के लिए, तो अगर वो बात कर रहा है तो उसको भी अगर कोई व्यक्ति इस्तेमाल करना चाहता है तो अपने फिजिशियन से एक बार उसको कंफर्म कर लेना चाहिए कि हाँ ऐसा ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
हम्म, हम्म। हमें नहीं पता है कि वो कितने क्वालिफाइड है। जी। जी, ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी शुरू कर दें।
उसको एक बार अपने फिजिशियन से कंफर्म करके अगर उसका वो उसको अलाउ करता है तो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
जी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, हम अपने इस कार्यक्रम के बिल्कुल अंतिम पड़ाव पर आ गए, तो मैं चाहूँगी कि चलने से पहले ऐसे टिप्स हमारे दर्शकों को ज़रूर दे दीजिए जिन जिससे कि हृदय रोग हो ही ना, और अगर जिनको हृदय रोग हो रखा है तो वो किस तरह से बचे।
देखिए, बहुत आपने अच्छी बात कही है। मैं दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगा।
एक तो जो लहसुन होता है, लहसुन क्षीर पाक, क्षीर पाक मतलब लहसुन के छः सात जवे ले करके उनको थोड़ा सा पत्थर पर क्रश करके और उसको दूध में, मान लीजिए एक पाव दूध है और उसमें एक पाव पानी और मिला करके उसको लहसुन को उसमें डाल के और उसको धीमे धीमे उबालना, और जब पानी का अंश ख़त्म हो जाए तब उस दूध को छान करके उस दूध को पीना।
जी। अच्छा।
ये अपने में हृदय रोग के बचाव के लिए और इलाज जो ख़ासतौर से जब हार्ट में पेन होता है उसके लिए बहुत ही लाभकारी है और कोई भी व्यक्ति इसको ले सकता है, कोई साइड इफेक्ट नहीं, पहली चीज़।
हम्म, हम्म। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जी जी जी
दूसरा, अर्जुन क्षीरपाक। अर्जुन बहुत सारे लोग जानते हैं कि हार्ट के लिए एक रामबाण औषधि है और अर्जुन के पेड़ तो हर जगह आजकल उपलब्ध हैं।
बिल्कुल।
तो अर्जुन की छाल, ताज़ी छाल अर्जुन की, उसको आप ले सकते हैं और उसको पानी में उबालना है, उसको दूध में बाद में उबालना, पहले पानी में उबाल लीजिए और जब उसका कंसनट्रेटेड काढ़ा बन जाए फिर उसको दूध में थोड़ा सा उबाल करके उसको पीजिए, तो ये अर्जुन क्षीर पाक हो गया।
जी।
और अर्जुन अपने में हार्ट ब्लॉकेज को खोलने के लिए बहुत ही प्रभावी है, बहुत ही प्रभावी है।
सर, इसका अर्जुन के जो काढ़ा, जो अर्जुन की छाल का काढ़ा पियेंगे, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है? कोई भी पी सकता है?
नहीं नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं।
जी।
हार्ट के मसल्स को ताकत देता है, हार्ट की नाड़ियों को खोलने का काम करता है। तो ये बड़ा कॉमन हम इतना मतलब आपके मीडिया के माध्यम से बताना चाहते हैं कि आम पब्लिक इसको जाने और प्राइमरी स्तर पर इसका प्रयोग करे, उसके बाद अपने डॉक्टरों से सलाह लें।
बिल्कुल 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 डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आए, बहुत अच्छी चर्चा हुई है। समय निकालने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते।
दर्शकों, हमें उम्मीद है आज हमारी जितनी भी चर्चा हुई है आ, संजीवनी कार्यक्रम में हृदय रोग के संबंध में, तो आपको ये ज़रूर पसंद आई होगी। अगर फीडबैक आप हमें देना चाहें तो दूरदर्शन केंद्र देहरादून के पते पर आप हमें लिखकर भेज सकते हैं। अगले अंक में, संजीवनी के अगले अंक में हम नए विषय के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।